अस्सलाम वालेकुम जी। सो हमने कुछ बेसिक सी प्रोटोटाइप्स जनरेट की और इसके बाद हम चाहेंगे कि हम इसको अपने यूज़र्स के साथ शेयर करें ताकि वो हमें फीडबैक दे सकें। तो उसके लिए जी मैं वापस प्रोटोटाइप के सेक्शन में जा रहा हूँ और यहाँ से मैं अपनी स्क्रीन की सिलेक्शन करता हूँ। तो यहाँ पे एक बड़ा इंपॉर्टेंट आइकॉन है कि what would be the first screen जो कि यूज़र को नज़र आएगी। तो वो हम सेट करते हैं इस स्क्रीन को, इसको मैं यहाँ से सेट करता हूँ और ये आइकॉन ब्लू हो गया। इसके बाद this is the flow one, ठीक है। तो फ्लो वन का मतलब ये है कि फॉर एग्जांपल आप एक ही फाइल के अंदर मल्टीपल एक्सपीरियंसेस को डिज़ाइन कर रहे हैं कि वेबसाइट का डिज़ाइन भी आप एक ही फाइल में कर रहे हैं, मोबाइल एप्लीकेशन का डिज़ाइन भी एक ही फाइल में कर रहे हैं, तो आप मोबाइल एप्लीकेशन को सेपरेट कर सकते हैं वेबसाइट के साथ, ठीक है। फॉर एग्जांपल आप इस फ्लो को सेपरेटली शेयर करना चाहते हैं यूज़र के साथ और इस फ्लो को सेपरेटली शेयर करना चाहते हैं, तो मैं दोबारा से इस पर क्लिक करता हूँ और इसको हम सेट कर देते हैं that is the flow two, ठीक है, and this is the flow one. तो इस फ्लो वन का लिंक मैं अलग से जनरेट कर सकता हूँ और इस फ्लो टू का लिंक मैं अलग से जनरेट कर सकता हूँ, लेकिन डिज़ाइन मेरा एक ही फाइल में प्लेस्ड है। तो हम इसका लिंक जनरेट करते हैं। मैंने इस पर क्लिक किया, मैं वापस अपने शेयर में जाता हूँ और इसको जूम आउट करते हैं, ठीक है। अब जितनी भी स्क्रीन्स आपको हाईलाइट वर्जन में नज़र आ रही हैं वो ही आपका लिंक जनरेट होगा और वो यूज़र उसको टेस्ट कर सकते हैं। जो इस वक्त आपकी स्क्रीन्स डिम हो गई हैं, इसका मतलब है जब आप लिंक जनरेट करेंगे so these screens will not be included in this specific link, ठीक है। अगर आप इनको भी इंक्लूड करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको बड़ी बेसिक सी एक प्रोटोटाइप जनरेट करनी पड़ेगी, जैसा कि आप इस स्क्रीन को भी इंक्लूड करना चाहते हैं इसके अंदर। सो प्रोटोटाइप्स में जाएं और यहाँ से इस रजिस्टर पे एक प्रोटोटाइप लगाएं and that is going to be this, ठीक है। और इसकी बजाय आप इसको होम फील्ड बना दें। So this is the flow three उसने क्रिएट कर दिया। अगर हम शेयर में जाते हैं so these three screens will be seen when we generate the link. तो यहाँ से एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आपने इसको डिज़ाइन स्पेसिफिकेशंस के तौर पे सेव करना है या आपने इसको design review के लिए सेव करना है। तो फ़िलहाल हम इसको सेट करेंगे कि get feedback on your design और प्रोटोटाइप। तो design review को सेलेक्ट करते हैं, तो जिसके साथ भी ये लिंक शेयर किया जाएगा वो इस डिज़ाइन को देख सकता है।
अगर आप पासवर्ड सेट करना चाहते हैं तो आप पासवर्ड भी सेट कर सकते हैं। तो यहाँ से क्रिएट अ लिंक करते हैं और उसको ब्राउज़र में ओपन करके देखते हैं that how the users can see the design और वो उसको फीडबैक कैसे दे सकते हैं। So the link has been created. मैं यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लेता हूँ, अपने ब्राउज़र में जाते हैं और यहाँ से जाके इसको पेस्ट करते हैं। ठीक है, तो ये लिंक ओपन हो गया जी ब्राउज़र के अंदर। यहाँ पे कुछ चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। अगर आप बिल्कुल बॉटम पे देखें तो आपको यहाँ पे पता चल रहा है कि देर आर थ्री स्क्रीन्स। ठीक है, आप यहाँ से भी नेविगेट कर सकते हैं और अगर प्रोटोटाइप्स लगी हुई हैं इन स्क्रीन्स के ऊपर तो आप यहाँ से उसको चेक भी कर सकते हैं। ठीक है, जैसा कि हमने प्रोटोटाइप लगाई थी इसके ऊपर, तो इस पर क्लिक करें और वो वैसे ही काम करेगी। ठीक है, और आप नीचे से भी नेविगेट कर सकते हैं। इसके अलावा फॉर एग्जांपल क्लाइंट कहता है कि इस स्क्रीन के ऊपर बैक बटन होना चाहिए, ठीक है, क्योंकि मैं वापस नहीं जा सकता if I want to change my number, तो वो यहाँ से पिन को प्लेस करता है। ठीक है, मैंने पिन की सिलेक्शन की और यहाँ से जाके इस लोकेशन पे क्लिक करते हैं और कहते हैं कि there should be a back button because I can't go back to change my number. ठीक है जी, और वो यहाँ से इसको सबमिट करता है। तो ये हमने कमेंट सबमिट कर दिया। इसके बाद जब आप इस कमेंट पे होवर करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये कमेंट स्पेसिफिकली किस स्पेसिफिक एरिया के लिए है, और when you are done with it तो आप सिंपल इस डॉट पे क्लिक करें और यहाँ से उसको रिजॉल्व पे क्लिक करके रिजॉल्व कर सकते हैं। So this is how you can generate the link and to share with your users and the client to test the design. So see you in the next lesson. Thank you so much.